मैं kanwal singh chauhan, गांव अटेरना, जिला sonipat haryana से किसान हूँ। 1978 में मैंने खेती शुरू की। 1980 में बासमती धान की खेती शुरू की, अच्छा मुनाफा हुआ। 1985 के चलते धान की खेती में बीमारी आनी शुरू होगी बासमती धान में, और यह युग आ गया, एक जहर का युग की शुरुआत हुई, क्योंकि उस समय बहुत से स्प्रे करने पड़े, फिर भी फसल हम बचा नहीं पाए। उसके बाद एक शुरुआत हो गई खर्चे की। आ, हम लोगों ने धान की खेती में काफ़ी स्प्रे शुरू कर दिए, परंतु जब हिसाब लगाया तो बचत होनी बंद हो गई। इसी बीच में मैंने बहुत से प्रयोग किए। 1988 में बायोगैस प्लांट लगाया और जैविक खेती शुरू की, डेयरी फार्म की शुरुआत की। 1996 में बासमती चावल को बेचने के लिए हेलर लगाया प्रोसेस करने के लिए, और एक काम करने की कोशिश की, परंतु ज़्यादा कामयाबी मुझे नहीं मिली। 1997 में मुझे पता चला कि बेबी कॉर्न की कोई खेती होती है और मुझे जिज्ञासा हुई और मैंने बेबी कॉर्न की खेती शुरू कर दी। 18 सितंबर 1998 को मैंने पहली बार बेबी कॉर्न बोया और 20 नवंबर 1998 को उसकी पैदावार शुरू हुई और धान और गेहूं दोनों के मिलाकर उससे ज़्यादा आमदनी मुझे हुई, यानी कि एक एकड़ में 60,000 रुपये का बेबी कॉर्न मैंने 1998 में बेचा। तो 2-3 साल तक मैं अकेला खेती करता रहा। फिर मेरे पड़ोस के किसानों ने शुरू कर दी और उसके बाद पूरे गांव अटेरना ने बेबी कॉर्न की खेती शुरू कर दी और फिर अटेरना से बाहर निकलकर आसपास के 15-20 गांव में बेबी कॉर्न की खेती शुरुआत हो गई।
है वो कट के मिलेगा तो कम मिलेगा। एक वही चीज़ अगर हम थोड़ी ले जाते हैं, पैसा कहीं ज़्यादा मिल जाता है। पहले एक तो मैं किसान भाइयों को सबसे पहले राम राम। मैं डॉक्टर जे के नांदल, कृषि विज्ञान केंद्र में सीनियर कोऑर्डिनेटर हूँ। देखिए, जहाँ तक मक्का की बात करें, मेज़ की बात करें, मेज़ यहाँ जैसे आप स्वीट कॉर्न की बात करते हो, बेबी कॉर्न की बात करते हो और मेज़ की बात करते हो, तो इन तीनों में फ़र्क ही क्या है। जैसे बेबी कॉर्न है, ये मैं बेबी कॉर्न के खेत में खड़ा हूँ, ये इसका मेल भाग है, मतलब नर भाग है, और जो ये इसकी ये, ये जो फ्लावर जो निकलता है ये फीमेल भाग है। कुछ वैरायटी ऐसी होती हैं जैसे ही मेल भाग निकलता है उसको काट दिया जाता है, जिसको डिटेसलिंग कहते हैं। उसका मतलब ये होता है कि इससे पोलन पोलिनेशन ना हो उसके बूटे में, तो इसको काट के डिटेसलिंग करके, और जैसे ही ये रेशमी बूटा निकलता है इसको एक दिन से तीन दिन के अंदर इसको तोड़ लिया जाता है। तो इसमें जब पोलिनेशन नहीं होगा तो इसके बूटे में दाने नहीं बनेंगे। तो जो खाली ये इस तरह का बूटा होगा, खाली जिसमें खाली खांचा दिखाई देगा लेकिन दाने नहीं होंगे। इसको कच्ची अवस्था में तोड़ तोड़ लिया जाता है, जिसको बेबी कॉर्न या मतलब ये कह सकते हैं अनिषेचित भुट्टा, तो इसको बेबी कॉर्न कहते हैं। स्वीट कॉर्न में क्या फ़र्क है? स्वीट कॉर्न में पोलिनेशन होता है, उसके दाने मीठे होते हैं, यानी शुगर कंटेंट ज़्यादा होता है, उसको भी कच्ची अवस्था में तोड़ा जाता है लेकिन उसके अंदर दाने होते हैं। तीसरी मेज है, उसको पका के तोड़ा जाता है। तो तीनों में ये फ़र्क है। जहाँ तक बेबी कॉर्न की कुछ वैरायटियाँ ऐसी भी हैं जिसमें ये डिटेसलिंग नहीं करनी पड़ती, उसके अंदर जो मेल है, मेल स्टेरिलिटी होती है, यानी मेल जो है किस्म से बांझ होता है, तो उसमें डिटेसलिंग नहीं करनी पड़ती। पहली वैरायटी थी एच एम फोर हरियाणा में चार नंबर से, वो हाइब्रिड संकर किस्म थी, उसमें डिटेसलिंग करनी पड़ती थी। ये वैरायटी है सिंजेंटा कंपनी की जी चम्मन चौदह, ये मेल स्ट्राइल है, इसमें मतलब डिटेसलिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मेल इसमें फंक्शनल है ही नहीं, तो इसका भुट्टा इसके बगैर काटे ही तोड़ लिया जाएगा, तो उसमें भी पोलिनेशन नहीं होगा। ये कब बोई जाती है? इसके दो सीजन हैं। ये कहते हैं हम खरीफ का सीजन जिसमें हम जून जुलाई में बोते हैं, दूसरा सीजन है रबी का सीजन जिसमें हम अक्टूबर नवंबर में बिजाई करते हैं। तो जो साइंस के हिसाब से इनको फार्मर को दो सीजन बताए गए थे कि दो सीजन में आप बेबी कॉर्न और स्वीट कॉर्न को ले सकते हैं। लेकिन यहाँ किसान ने जैसे जैसे इसकी आमदनी बढ़ी तो जैसे पैसे का जो कहते हैं ना एक वो लालच सा या वो कहते हैं स्वाद जो आया, तो इन्होंने क्या किया, उसको अगेता पछेता बोना शुरू कर दिया। अब एक्सेप्ट जनवरी यहाँ 11 मंथ इसकी सोइंग होती है, जिसमें आपको सारी स्टेज बोने से लेके और थ्रेसिंग तक हर स्टेज मिल जाएगी गांव में पूरी, क्योंकि पूरा साल इसको पैदा किया जाता है। एक जनवरी में इसमें जर्मिनेशन नहीं होता, जनवरी में इसकी बिजाई नहीं होती। बाकी 11 मंथ जो माइक्रो क्लाइमेट है जमुना के पास होने के कारण से इसको 11 महीने बिजाई कर सकते हैं। फ़र्क क्या होता है, जितना ऑफ सीजन में जाएंगे यील्ड कम हो जाती है, जो इसका हाइट है वो थोड़ी सी कम हो जाती है, प्रोडक्शन कम हो जाता है, लेकिन जो मिलने वाली आमदनी है वो तीन चार गुना रेट बढ़ जाते हैं। जैसे मेन सीजन में मान लिया सौ रुपये हैं तो ऑफ सीजन में ढाई सौ रुपये रेट हो जाता है। तो उन्होंने लोगों ने पैसे को देखते हुए इसको वो कर लिया। इसका बीज कैसे चाहिए, बिजाई कैसे होती है, वो भी थोड़ा बताना चाहूँगा। एक एकड़ में बिजाई के लिए दस किलो बीज काफ़ी रहता है। हेक्टेयर की बात करूं तो पच्चीस किलो बीज लग जाएगा। डोल बना के बिजाई की जाती है। एक डोल से दूसरी डोल के बीच का जो अंतर है वो पचपन से साठ सेंटीमीटर यानी करीब करीब दो फुट होता है। और दस से बीस सेंटीमीटर के अंतर पे, मतलब एक डोल पे दूरी पे इसकी बिजाई की जाती है, हाथ से बिजाई करते हैं। जहाँ तक खाद की बात है तो डेढ़ सौ से एक सौ अस्सी ग्राम जो है, एक सौ किलोग्राम जो है नाइट्रोजन और जो 60 किलोग्राम फास्फोरस, 60 किलोग्राम पोटास। फास्फोरस और पोटास की मात्रा पूरी बिजाई के टाइम डाल दी जाती है और जो नाइट्रोजन थी उसको तीन भागों में, एक बिजाई के टाइम, एक घुटनों तक हो जाए, एक थोड़ी सी और 15-20 दिन बाद, तीन बार करके नाइट्रोजन को इसको डाला जाता है। पानी की जो सप्लाई है वो कंटिन्यू जैसी रिक्वायरमेंट होती है उस पर देते रहना चाहिए। तो गर्मी में ये है 40 दिन में इसमें बूटा आके प्रोडक्शन शुरू हो जाता है और सर्दी में इसमें 70 दिन में मतलब वो है, क्योंकि सर्दी में बढ़ाव देर से होता है तो इसलिए उसमें टाइम ज़्यादा लगता है। कुल तीन महीने की फसल है। जब इसको काटा जाता है, तोड़ा जाता है, मार्केट में बेचा जाता है तो इस तरह के भुट्टे निकलते हैं जिनकी 200-200 ग्राम की पैकिंग करके ट्रांसपेरेंट पॉलीथीन होती है उसमें पैकिंग करके इसको बेचा जाता है। कुछ यहाँ यूनिट लगी हुई है, यूनिट के अंदर इसकी प्रोसेसिंग की जाती है। प्रोसेसिंग में आप इसकी बहुत सारी चीज़ें, जैसे इसको हम फाइव स्टार डेलिकेसी बोलते हैं, यानी फाइव स्टार में इसको सैलेड के रूप में खाया जाता है। इसकी ब्लेंचिंग करके इसके पकोड़े बनाए जा सकते हैं, इसको सब्जी के अंदर यूज़ किया जा सकता है, इसको पकोड़े तो बना ही लिए सब्जी, फिर पिकल बना सकते हैं। जितने चाइनीज़ प्रोडक्ट हैं, पिज़्ज़ा, पास्ता, मार्कोनी, सभी में बेबी कॉर्न का इस्तेमाल होता है। खीर क्या, हलवा क्या, सारी चीज़ इसके अंदर जो यहाँ बना बना के देखी गई है। लेकिन सबसे ज़्यादा इसकी होती है डिब्बाबंदी, जिसको हम कैनिंग कहते हैं। इसके लिए पहले ब्लेंचिंग की जाती है। ब्लेंचिंग करने के बाद उसको ठंडा करके ब्राइन सॉल्यूशन होता है, उसमें ब्राइन सॉल्यूशन के अंदर जो ये इस तरह के भुट्टे होते हैं, ब्लेंचिंग करने के बाद उसमें पैक करके, वैसे तो इसकी लाइफ जो है पाँच सात दस दिन की होती है, फ्रिज में रखते हैं या कोल्ड स्टोर में रखते हैं, लेकिन ब्लेंचिंग करने के बाद, डिब्बाबंदी करने के बाद इसको छः महीने से साल भर तक इसकी लाइफ हो सकती है, जिसको खोल के किसान गर्म करके इसके अलग अलग चीज़ों की फॉर्म में यूज कर सकता है। न्यूट्रिशन अगर किसी भी सब्जी से कंपैरिजन करोगे तो न्यूट्रिशन उससे बेहतर है, चाहे कैल्शियम की बात करें, आयरन की बात करें, पोटास की बात करें, सारे जो पोषक तत्व हैं वो ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। टेस्ट में काफ़ी डेलिशियस है, काफ़ी स्वीट है, काफ़ी मतलब स्वाद में बहुत अच्छी है, तो कंपैरिजन करें तो काफ़ी अच्छी है। दूसरा, कच्ची अवस्था में तोड़ा जाता है तो जो फोडर का काम है, जो किसान के लिए जो पशु रखता है, उसमें फोडर में चाहे इसकी छिलाई हो, चाहे इसका पूरा प्लांट हो, वो सारा फोडर के इस्तेमाल में इस्तेमाल हो जाता है। यानी आम के आम गुठलियों के दाम, मतलब आपकी मतलब फसल तो जा ही जा रही है, पशु को कच्चा चारा मीठा होता है और कच्चा चारा होता है, ये पशु को फ्री में मिल जाता है।
उन्नीस सौ अट्ठानवे में सब एक एकड़ हमने बोया था, जिसमें लगभग पाँच छः हज़ार रुपये का टोटल खर्च एक एकड़ में आया था और साठ हज़ार की आमदनी हुई थी। उससे चलते चलते 2009 तक तो हम खेती करते रहे और उसके बाद 2009 में जो पहली इंडस्ट्री लगाई वो 50 लाख रुपए की लागत से लगाई और उसका पहला जो टर्नओवर था वो तीस लाख रुपए था। उसके अगले साल 50 लाख हो गया, उससे अगले डेढ़ करोड़ हो गया। इस तरह बढ़ते बढ़ते आज हमारा जो टोटल टर्नओवर है करीब 40 से 50 करोड़ के बीच में है। जो एग्रो इंडस्ट्रीज लगा रहे हैं छोटी छोटी इस क्षेत्र में, हम खुद भी लगा रहे हैं, दूसरों की भी लगवा रहे हैं, फार्मर प्रोड्यूसर कंपनियों की भी लगवा रहे हैं। इससे बड़ा फ़ायदा ये हो रहा है कि किसानों को माल बेचने के लिए एक जगह मिल रही है, किसानों की आमदनी बढ़ रही है। साथ में आप देख रहे हैं जो महिलाएं काम कर रही है, इनको यहाँ लोकल स्तर पर रोज़गार मिल रहा है। लगभग यहाँ सारी इंडस्ट्रियों में जितनी हमने लगवाई है अटेरना और राई के क्षेत्र में, उन सब में लगभग 500 महिलाएं काम करती है और साथ में जो।